Hello students, welcome to VidyaPath Education. My name is Krishnanand Pandey. आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो आज मीटिंग हुई थी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट्स के एजुकेशन मिनिस्टर्स की, उसमें जो प्रपोज़ल रखा गया, जो ट्वेल्थ के एग्जामिनेशंस होने वाले हैं उनके बारे में क्या प्रपोज़ल रखा गया, आज की इस वीडियो में मैं आपको वो बताऊंगा। तो आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। आगे चल के मैं काफ़ी ज़्यादा एजुकेशनल वीडियो और इससे रिलेटेड आपको क्वेरीज जितनी भी हैं वो इस पर देता रहूँगा, आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन गिवन करूँगा। तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आज जो प्रपोज़ल रखा गया है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से स्टेट गवर्नमेंट को, वो प्रपोज़ल कुछ इस तरीके से थे कि आज जो बात बोली गई है कि today's there was a joint meeting of the education minister of all the states of the India and education minister of the central government in which the examination of twelfth examination of CBSE board was discussed. तो आज की इस मीटिंग में जो ट्वेल्थ बोर्ड के एग्जामिनेशंस के बारे में डिस्कस हुआ, उसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने सेकंड पॉइंट में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है, two proposal were made by the central government at per the state government which are as follow. दो मेन प्रपोजल रखे गए जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने स्टेट गवर्नमेंट के सामने ये प्रपोजल रखा है, चूँकि आप पहले से ही जानते हैं कि जो एजुकेशन है ये हमारे स्टेट लिस्ट का एक पार्ट है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो एग्जामिनेशंस हैं वो आपके कंडक्ट कराए जाएं, क्योंकि पिछले बीस साल हमने देखा कि लोगों को प्रमोट किया गया, ट्वेल्थ के बच्चे जो थे उनको प्रमोट किया गया, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हुई और कुछ नुकसान भी स्टूडेंट्स को हुआ कि कुछ बच्चे ऐसे थे जिनको प्रमोट करने से, भाई देखो जैसे क्या होता है कि अगर हम मान लेते हैं कि अगर आप उम्मीद रखते हैं कि मेरा जो पिछला टेस्ट था वो अच्छा नहीं है, लेकिन मैं board exam में काफ़ी अच्छी प्रैक्टिस करके जा रहा हूँ और मुझे अच्छे चांसेस हैं कि मैं अच्छा नंबर ला सकता हूँ, तो आपके साथ ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही थी कि आपको आपके पिछले एग्जामिनेशंस के बेसिस पर मिले नंबरों के बेसिस पर आपको आने वाले board exam के नंबर दिए गए थे। उसमें कई बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने बोला था कि सर हमको इससे ज़्यादा मार्क्स मिल सकते थे क्योंकि हमने तैयारी की थी, लेकिन उन्होंने चूँकि उन्हें प्रीवियस ईयर के बेसिस के नंबर्स के आपको देख करके दिया गया था, तो उस वजह से कुछ बच्चों को कम नंबर मिले और कुछ ऐसे थे जिन्हें जिनके चांसेस फेल होने के थे और वो इस बार प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देखे और उनको लगा कि यार इस बार तो फेल हो जाएंगे, लेकिन वो किसी तरीके से प्रमोट होकर के पास कर दिए गए। तो इसमें जो प्रपोजल रखा गया है वो ये रखा गया है कि पहला पॉइंट जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा कि the central government said that twelfth examination should be written. उन्होंने कहा कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा कि जो एग्जामिनेशंस करवाया जाएगा उसको रिटन कराया जाए तो ज़्यादा ही अच्छा होगा। The examination should be conducted only at the few selected centre. Central government का ये कहना है कि हम इसको कुछ सेलेक्टेड सेंटर्स पे ही कंडक्ट कराएंगे। आगे उसने बोला है the central government also proposed that this examination uh, of 12th should be conducted at the uh, students own school. जैसे मान लीजिए इस, इस पॉइंट का मतलब यहाँ पर ये कहा है उन्होंने कि जो आपका स्कूल है, जैसे जो आप किसी स्कूल में पढ़ते हैं तो आपका जो board exam है आपके खुद के स्कूल में कंडक्ट कराया जाए, ताकि इससे बच्चों को काफ़ी दूर जाना ना पड़े। कोविड को देखते हुए ये डिसीजन कुछ लिए गए हैं, लेकिन मैं पहले बता दूं कि ये अभी प्रपोजल हैं और ये स्टेट्स के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस पर क्या अपनी सहमति देते हैं, क्या वो एक्सेप्ट कर रहे हैं इसको या नहीं कर रहे हैं। अगला पॉइंट उसमें ये बताया गया कि the second proposal second proposal of the central government was that present there are 200 subject in twelfth. अभी अगर आप देखो तो 12th में 200 से ज़्यादा ही सब्जेक्ट हैं, मतलब 200 से ज़्यादा सब्जेक्ट हैं 12th के सारी स्ट्रीम्स मिला करके, out of which only 20 main subject should be tested. अब इसमें ये बोला गया है कि हम 200 सब्जेक्ट्स पे पेपर ना ले करके कुछ ऐसे सब्जेक्ट्स को चूज़ किया जाएगा जो जिनके नंबर्स होंगे 20, और उन 20 सब्जेक्ट्स के जो मेन सब्जेक्ट्स हैं आपके स्ट्रीम्स के, जैसे अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम्स के हैं तो आपके कॉमर्स स्ट्रीम्स का जो मेन सब्जेक्ट है वो देखा जाए तो अकाउंटेंसी है, economics है और कॉमर्स है, और हिंदी और इंग्लिश कुछ लोग लेते हैं, कुछ लोग कंप्यूटर लेते हैं। तो इसमें कौन से मेन सब्जेक्ट होंगे, क्या होंगे, ये नहीं बताया गया है, लेकिन हाँ इतना कहा गया है कि 200 में से 20 सब्जेक्ट्स सेलेक्टेड हैं जो मेन सब्जेक्ट्स के तरह ट्रीट किए जाएंगे। अगला पॉइंट कहा गया है and the same time it was also said that the time duration of the examination should be reduced from three hours to one and half hours. अब इसमें ये बात कही गई है कि जो एग्जामिनेशन होगा उसको हम तीन घंटे का ना करके डेढ़ घंटे का करेंगे। यानी कि पहले आपकी जो एग्जामिनेशन तीन घंटे का एक पेपर होता था जिसमें तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको दिए जाते थे, पंद्रह मिनट आप क्वेश्चंस पेपर पढ़ते थे और तीन घंटे आपको उसको सॉल्व करने के लिए दिए जाते थे। इस पूरे टाइम ड्यूरेशन को कम करके अब सिर्फ आपको डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाएगा। यानी कि इस प्रपोजल का कहने का मतलब ये था कि आप सिलेबस को इतना रिड्यूस करें कि तीन घंटे का पेपर डेढ़ घंटे में बच्चे कंप्लीट कर सकें। इन पॉइंट्स को देखते हुए सेंट्रल गवर्नमेंट्स ने आगे ये बात बोली कि ये जो सब्जेक्ट चॉइस करने की बात है, जैसे जो मेन सब्जेक्ट्स हैं वो हम बच्चों पे डिपेंड कर देंगे कि बच्चे इसको इंडिपेंडेंटली डिसीजन ले सकते हैं कि वो कौन से ऐसे चार सब्जेक्ट हैं या तीन सब्जेक्ट हैं जिनके वो पेपर देना चाहते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं फिर से इस बात को बता दूं आपको कि वो कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स होंगे जिनका पेपर लेना है ये आपके ऊपर है, it's up to you कि आप कौन से तीन से चार सब्जेक्ट्स का पेपर देना चाहते हैं। ठीक है, मैं ये बात अपने स्टूडेंट से पहले भी बोलता रहा हूँ और अब भी बोल रहा हूँ कि आप लोग ये ना सोचें कि 12th के exam कैंसिल होंगे। 12th के exam किसी भी तरह से अगर देखा जाए तो अभी सेंट्रल गवर्नमेंट इस पूरे उसमें कहीं भी ऐसा उसका रुख नहीं दिखाया है कि वो 12th के एग्जाम्स को कैंसिल करे।
ठीक है, तो मेरा कहना आप लोगों से यही रहेगा कि कोशिश करिए कि आप लोग अपने पूरे टाइम में से अपने पर्टिकुलर एक टाइम बना लीजिए जिसमें आप एक से दो घंटे अपनी स्टडी को रेगुलर देते रहें, ताकि आपको चीज़ें याद रहें और आप अच्छे से at the time of examination perform कर पाएँ। ठीक है, तो बस इसी बारे में ये वीडियो थी, आपको ये बताना था कि आज की जो मीटिंग थी उसमें ये मेन पॉइंट्स रखे गए हैं कि 200 सब्जेक्ट्स हैं जिनमें से 20 सब्जेक्ट्स आपके टोटल कंसीडर किए गए हैं एज अ मेन सब्जेक्ट, और ये बच्चों पे डिपेंड रहेगा कि वो तीन से चार सब्जेक्ट, यानी कि जैसे मान लीजिए कि अगर आप कॉमर्स के स्टूडेंट हैं और आपके स्ट्रीम में जो आप कॉमर्स स्ट्रीम को चूज़ कर रखे हैं तो उसमें छः सब्जेक्ट हैं या पाँच सब्जेक्ट हैं आपके, तो उन पाँच सब्जेक्ट में से सभी सब्जेक्ट्स के पेपर नहीं होंगे, बल्कि कुछ मेन सब्जेक्ट्स ही होंगे जो तीन से चार या तीन सब्जेक्ट होंगे जिनके पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। अब बात आती है कि जिनके पेपर हम नहीं देंगे, जिनके पेपर हम नहीं देंगे वो उनके मार्क्स हमको कैसे मिलेंगे। तो उसके मार्क्स आपको आपके तीन सब्जेक्ट जो आप पढ़ रहे हो, जो जिसका आप पेपर दोगे, उसके बेसिस पर आपके जो रिमेनिंग सब्जेक्ट्स होंगे उस पर मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे मान लीजिए किसी स्ट्रीम्स के बच्चे या कॉमर्स स्ट्रीम के बच्चे ने अकाउंट का पेपर, कॉमर्स का पेपर और economics का पेपर सेलेक्ट किया कि मुझे ये तीन पेपर देने हैं, और इसके साथ साथ उसने हिंदी ले रखी है और आप कंप्यूटर कह सकते हैं या फिजिकल एजुकेशन ले रखा है, तो इन दो सब्जेक्ट्स का जो आपके दो अदर सब्जेक्ट्स होंगे उनमें आपको नंबर तीन सब्जेक्ट हो यानी economics, कॉमर्स और अकाउंट के बेसिस पर दिए जाएंगे। प्रमोशन का जो आप एक कह सकते हैं एक तरह से, ये भी एक तरह से एक इन दोनों सब्जेक्ट्स में प्रमोट ही किया जाएगा, लेकिन आपको पिछले साल की तरह सारे सब्जेक्ट्सों में प्रमोट नहीं होना है। इस बार आपको दो से तीन सब्जेक्ट्स के पेपर देने ही होंगे और उसके साथ आपके जो बचे हुए सब्जेक्ट्स होंगे उसमें जैसा भी आप अपने रिटर्न सब्जेक्ट्स में स्कोर गेन करोगे उसके बेसिस पर आपको रिमेनिंग सब्जेक्ट्स में स्कोर दिए जाएंगे, यानी कि आपके जो मार्क्स होंगे वो दिए जाएंगे। तो मेरी आप लोगों से यही दरख्वास्त है कि कोशिश करें कि आप पूरे टाइम शेड्यूल्स में से जितना ज़्यादा हो सके आप पढ़ें, आप अपनी चीज़ों को याद करें, उसको डे टू डे आप उसको रिवाइज़ करते रहें, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स, मैंने मेरी खुद पर्सनल बात होती है तो वो लोग कहते हैं सर अभी तो कुछ लग नहीं रहा है कि पेपर नहीं होगा। ऐसा कुछ भी नहीं है, पेपर होने वाले के चांसेस ना होने के चांसेस तो बहुत कम हैं। और ये कहा भी गया है कि जुलाई के आसपास तक पेपर कंडक्ट करा लिया जाएगा और जुलाई के लास्ट तक जो आपका मार्क्स है या जो भी आपका, जैसे आपके मार्क्स जो आएंगे वो कोशिश ये की जाएगी कि जहां पर आप पेपर दे रहे हैं उसी स्कूल में कॉपी चेक की जाए और मार्क्स जल्दी से जल्दी दिए जाएं। ठीक है, तो आपकी मार्कशीट भी आ जाएगी। तो मेरा ये कहना है कि आप घर पे रह करके जितना ज़्यादा हो सके पढ़ाई करें, आप ये ना सोचें कि पेपर नहीं होने वाले हैं, प्रमोट हो जाएंगे। अच्छा, अब बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स की जिनके बैक पेपर हैं या उन्हें उनकी बैक लग गई है किसी एक सब्जेक्ट में जो उनको तब प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उनके लिए अभी कोई स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, लेकिन माना ये जा रहा है कि उनको वो सब्जेक्ट देना ही होगा और ये वो उन बच्चों के साथ बैठ करके सब्जेक्ट देंगे जो बच्चे ऑलरेडी उसी सब्जेक्ट को सेलेक्ट कर रखे हैं। जैसे मान लीजिए कि अगर किसी बच्चे की अकाउंट्स में बैक आई है तो वो बच्चा अकाउंट्स का जिस दिन पेपर कंडक्ट होगा उस दिन पेपर जा करके देगा और उसके मार्क्स उसी बेसिस पर जज किए जाएंगे। अब चूंकि आप लोग मान लीजिए कि आपने पांच सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट में आपकी बैक आई है, चार सब्जेक्ट में आप पास हैं, तो उस एक सब्जेक्ट का आप पेपर देंगे और उसके नंबर फिर आपको जुलाई के लास्ट तक दे दिए जाएंगे। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, और आप लोग बने रहिए, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो के, इसी चैनल के ज़रिए आप लोगों को देता रहूँगा। कोशिश ये करिए कि मैं आपसे बार-बार ये रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि जितना हो सके आप अपने टाइम को इस तरीके से मैनेज करें कि आपको दिन भर में दो से तीन घंटे रिवीजन पे ज़रूर फोकस करना है। ठीक है, thank you so much. और घर पे रहिए, कोशिश करिए कि बाहर कम से कम जाइए, अगर आपको जाना भी पड़ रहा है तो मास्क और सैनिटाइज़र यूज़ करते रहिए। और thank you so much, God bless you.